शिवाजी नगर के कमला रमन नगर से हुई पदियात्रा की शुरुआत इसको स्पुलर कहते हैं, ये स्पुलर है, 101% ये लोग जब देख लिये कि मुसल्मानों का ओट हम तो नहीं मिलेगा, इन्होंने मुसल्मानों के साथ को अच्छा स्लूक ही नहीं किया है, तो ये कहते हैं कि जब ओट नहीं मिलेगा तो ओट को बांट दो, बर्बाद कर दो अरे यहां उमीदवार कितने मालूम हैं कि बाइस उमीदवार हैं, बाइस में सोला मुसल्मान हैं, सोला मुसल्मानों बाइस में सोला मुसल्मान हैं, यह सब के सब ओट पांट में आए हैं, आप मेरा फेवार मत कीजिए, मुझे बिलकुल से, आप इमानदारी से बताएए, कि मैं तीन बार चुनकर आया हूँ, क्या यहां जब ओटियू होगी, सबसे ज़्यादा ओट मुझे नहीं मिलेगा? अब मुझे मेरे पाच जितने लोग है न थोड़ा दोड़ा उट लेंगे, यह कोशिश करेंगे कि आपू आसी महार जाएं, मैं अपने अलाके में जीते चीन को आने नहीं दूगा, चाहे कुछ भी हो जाए तो क्या, अबू आपके उठो, बिश्मनी जो भी आपस में मिटा क उठो, अब अगर एक ना हो पाए, अब अगर एक ना हो पाए तो मिट जाओगे, तुम भी खुश पत्तों की तरह दिखर जाओगे, यह मैसेज आपके बीच में लेकर अबू आसी महाया है, गुझारिश है, कि ओट बंटने ना पाए, और ओट बंटने ना पाए, दुसरा ओट देना सबको जरूरी है, पूरा का पुरे लोग ओट दे, जितने लोग हैं सब ओट देना चाहिए, और एक एक ओट साइकल पर पड़ेगा, 50% नहीं, 75% ओट होना चाहिए, जो लोग कहां चले गए, दिवाली की छुट्टे में उनको फोन कीजिए, कि बहुत बड़ी जंग है और ये इबादत है, इबादत है ये, इस मुल्क में हमको हिस्सा से रहना है, तो अपने ओट का सही इस्तिमाल करना पड़ेगा, यहीं आपसे कहने आया हूँ, आप लोग का बहुत बहुत शुक्रिया, खुदा आफिस, जैसमाजवाद मानखोर्द सिवाजी नगर विधासभा से महावेकासा घारी सपाक्य उमिद्वार, अबू आसिम आजवी ने पद्यात्रा की शुरुआत सिवाजी नगर के कमला रवन नगर से किये, इस मौके पर काफिस संख्या में लोग मौजुद रहे, वहीं अबू आसिम आजवी ने लोगों से ये कहा कि लोग अपने मत का प्रयोग करें वोटों को बिखरने ना दे, इस मौके पर अबू आजवी जीप पर सवार होकर लोग का हाथ जोड़ कर अभी वादन किया प्रशनागारों के बीच अबू आसिम आजवी का स्वागत किया जा रहा है, जगातार एक चर्चित बिदायक रहे हैं, वहीं हमाब को बताना चाहेंगे समाजवादी पार्टी की, अगर किसी ने नियु रखी है, तो वो अभू आसिम आजवी ने रखी है, समाजवादी प अबुशनागारों के लिच अबू आजवी ने रखी है, जगातार एक चर्चित बाबा अबू आसिम आजवी साहब आ चुके हैं, हम सना, हम तमाम लोगों का, आए सर्थ, यह वो इलेक्शन है जो खार बनाता है, असंबली में खार बनाने के लिए, अमेले चुने जाते है आर जरा सोचिए थोड़ी देर के लिए 2014 के पहले बीजेपी सरकार नहीं थी बीजेपी सरकार आने के बाद लवज जहाद नाम का आया लवज जहाद क्या चीज़े कोई चीज़ नहीं है लेकिन मुसल्मानों के साथ नफ्रत कर गए लवज जहाद के नाम पर सहक्रों मुसल्मानों को बर्वाद कर लिया गया आतंगवाद का नाम आया मुसल्मानों को आतंगवाद के नाम से जोड़ा गया काय और बैल के नाम पर कितने बेकुसूर मुसल्मानों को मार दिया गया मुसल्मान लगों को फकल कर मार मार के पिशाप पिलाया गया उनके मुँ में गोबर डार के गोबर खिलाया गया इसके पहले कभी सुना था आपने ये बात क्या आपने कभी सुना था कि इस हिंदोस्तान में जिसके लिए हमारे पुर्खों ने अपने जान दे दी जिस हिंदोस्तान को आजाद करवाने के लिए लाखों मुसल्मान शहीद हो गए उसी मुल्क में हमें आतमवाद का तुफ़ा दिया जा रहा है उसी मुल्क के अंदर एक कानून बनाया जा रहा है एन अर्सी के जरीया हम चेक करेंगे कि तुम्हारे दादा और तुम्हारे दादा के अप़ा कहां के रहने वाले थे और मुसल्मानों को निकाल दिया जाए ये कभी पहले आपने सुना था कभी आपने सुना था कि इस आदाज हिंदोस्तान में औरतों का बुर्का निकाल दिया जाए इसमें बैंट लगा दिया जाएं कभे सुना था आपने और आज हमारे पुर्खों की दियुई जमीने हमारे बाप दादाओं ने जो जमीने दर्गाउं को दिया था वे जमीने जो हितकाा और मस्जिद के लिए दिया था जो यतीमी खाने और मदरसे के लिए दिया था वो जमीनों की तादाद है नौ लाग नौ लाग जमीनों पर सरकार की नियत भर गई है उस जमीन को भी एक रज़ा करना चाहते है मुझे बोलो क्या पीजेपी को ओड़तोंगे आप जो हमें बरबाद कर देना चाहता है कि हमारे लागे में वस्ते लोग आना चाहिए यह एलेक्शन एलेक्शन नहीं है यह एलेक्शन हमारी तक्दीर का फैसला है कहा था अली मिया नद्वी साब ने बहुत बड़े हाली मैं इस देश के पूरे हिंदोस्तान का मुसलमान पंजवक्ता नमाजी जमाज से बन जाये पुरे मुसलिमानों पुरे जितने हिंदोस्तान में रहे जैशत हज़ीत गुजार one अगर उसके अंदर स्यासी शोर ने आया तो यदना मुसलमानों एक वक्ष़ ऐसा भी आसकता है तुमको पाँच वक्त की नमाज में हिंदोस्तान में वासर नहीं होगी होने के बाद पुरे दुनिया में वावेला मचा बहुत जुनों तक इसका वावेला मचा और आज कितनी मज़िदें रोई शहीद की जा रही है मेरे सामने हमारे सामने विशाल गड़ की मज़िद पर चाड़कर मज़िद को तोड़ दिया मज़िद के सेन में पुरा कुरान शरीफ जला दिया और हम लोग अपने यांखों से दिखते रहे यह होगा है देश में यह हम बर्टाश करेंगे हमें खाना नहीं मिले चलेगा रोजी रोटी से नहीं लगाया जाएंगा चलेगा हमारी सरकार नहीं बनाई चलेगा लेकिन हमें इस टेश में अपनी शरीयत को बचाना है कि नहीं बचाना है दो अमीदवार है दोनों के दोनों बीजेपी के एलाइंस के है यहां एलाइंस राष्टवाती पार्टी अजीत प्वार की एक नाशिंदे की सीशे ना और बीजेपी की तिनों एलाइंस में है कि नहीं है तुनों एक साथ हैं, यहां का उमीदवार ठिकट लेता है साइकल का घड़ी का, यहां का उमीदवार ठिकट लेता है एक नाशिंदे की तर्थीर धनुस का, और आगर कहते हैं कि हम सेकुलर हैं, इसको सेकुलर कहते हैं, यह सेकुलर हैं, 101% यह लोग जब देख लिए कि मुसल कि अच्छा सुलूक ही नहीं किया है तो यह कहते हैं कि जब ओड नहीं मिलेगा तो बांट दो बर्बाद कर दो ओड को पेटिया लोगों को जाओ थोड़ा ओड़ लो हमारे यहां उमीदवार कितने मालूम है कि 22 उमीदवार है 22 में 16 मुसल्मान है सब के सब ओड़ पांट में आये हैं आप मेरी मेरा फेवार मत कीजिए मुझे बिल्कुल से आप इमानदारी से बताएए कि मैं तीन बार चुनकर आया हूं क्या यहां जब ओडियों होगी सबसे ज़्यादा ओड़ मुझे नहीं मिलेगा अब मुझे मेरे बाच जितने लोग है न थोड़ा थोड़ा उट लेंगे यह कोशिश करेंगे कि आप मुझे मार जाएं मैं अपने इलाके में जीते चीन को आने नहीं दूंगा चाहिए कुछ भी हो जाए तो क्या अब असिम आदमे अब अकर एक नहों पाए तो मिट जाओगे तुम भी खुश पत्यों की तरह बिखर जाओगे यह मेसेज आपके बीच में लेकर अबू आसिम आया है गुजारिश है कि ओट बढ़ने ना पाए और ओट बढ़ने ना पाए दूसरा ओट देना सबको जरूरी है पूरा का पुरे लोग ओट दें जितने लोग हैं सब ओट देना चाहिए और एक एक ओट साइकल पर पड़ेगा 50% नहीं 75% ओट होना चाहिए जो लोग कहां चले गए दिवाली की छुक्ते में उनको फोन किजिए कि बहुत बढ़ी जंग है और ये इबादत है इबादत है इस मुल्क में हमको हिस्सा से रहना है तो अपने ओट का सही इस्तिमाल करना पड़ेगा यही आपसे कहने आया हूँ आप लोग का बहुत आपाल जैसमाजवाद वार आपके त्यारे लीजर मेरे जना अबु आपी मैं आपी साथ आए है समाज मा सब बाटी हमारी निशानी हमसाओ की निशानी कर दो कर दो कर दो कि खुप है उमना नहां